नमस्ते जी, आज हम बनाते हैं एक Maa k hath का स्वाद वाली दाल। इसके लिए लेंगे एक कटोरी बेसन, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया जीरा का पाउडर, स्वादानुसार नमक और थोड़ी सी हींग और उसमें थोड़ा सा दो चम्मच तेल डाल के और थोड़ी सी सोडा, मीठी सोडा डालेंगे और उसे थोड़ी पानी डाल के एक डो बना लेंगे और उसे रोल करके गरम पानी बॉयल करने तक उसमें डाल देंगे। अब इसे ढक देंगे। एक कुकर में हाफ कटोरी चना दाल देंगे, दो बड़े टमाटर कटे हुए और तीन गिलास पानी डालेंगे। अब देखिए ये पक चुका है, अब इसे निकाल देंगे। अब उस कुकर में डालेंगे धनिया जीरा का पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी, हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी हींग। अब इस बेसन को फ्राई कर लेंगे, एकदम लाल होने तक, इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अब इस कुकर में डालेंगे हरी मिर्च दो। अब कुकर में डालेंगे हाफ कटोरी मटर। अब इस बेसन को निकाल लेंगे और चार पाँच पीस बेसन को छोटे छोटे टुकड़े में काट लेंगे। अब इसे कुकर में डाल देंगे और चार सीटी आने तक पका लेंगे। इसे खाने के बाद एकदम लगेगा जैसे Maa k hath का कुछ खाया जा रहा है। अब सीटी निकल जाने के बाद इसमें डालेंगे हरा धनिया और घी, जीरा और लाल मिर्च का तड़का और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे चावल, प्लेन चावल या जीरा राइस, आलू फ्राई के साथ खाएं। एकदम Maa k hath वाला स्वाद है इस, इस दाल में। एक बार प्लीज़ ट्राई करें, आपको एकदम अपनी माँ, मम्मी की याद।